Welcome to Eklavya स्नातक and I am Sachin and आज की इस वीडियो में हम सभी BA semester 3 से जो हिस्ट्री ऑफ इंडिया 1200 टू 1700 सब्जेक्ट है, इसकी unit 5 art and architecture in medieval India Mughal miniature painting, ये मैं आज टॉपिक आप सभी को करवाने वाला हूँ। सो आइए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, मेरा यूज़र नेम आप सभी के स्क्रीन के सामने लिखा हुआ है। एंड अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो Eklavya स्नातक वन सर्च मारकर आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। सिलेबस की बात करें सो यूनिट 1, 2, 3, 4 एंड 5 आज कंप्लीट हो जाएगी और 6 और 7 बहुत जल्दी हम कंप्लीट करवा देंगे। सो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। miniature paintings. सो हम समझते हैं कि आखिर miniature paintings होती क्या हैं, कैसी ये दिखती हैं और ये किसके टाइम पे ज़्यादा फ्लरिश हुई। सो जैसा कि आपको ये दिख रहा होगा, ये भी एक miniature painting है और मैं आपको दिखाता हूँ कुछ एग्जाम्पल्स के साथ टॉपिक के अंदर जाने से पहले। ये जो painting आपको नज़र आ रही है ये भी एक मिनिएचर आर्ट है, राइट साइड में भी miniature painting है और ये भी miniature paintings हैं जो आपको अपने दोनों तरफ नज़र आ रही हैं। और इसके अलावा ये भी मिनिएचर आर्ट है, miniature paintings हैं जो कि मुगल्स बनवाते थे अपने टाइम पे और इन्होंने ही इस miniature painting के इस आर्ट को, ठीक है, जिसको मुगल स्कूल ऑफ painting भी कहा जाता है, इसको इन्होंने बहुत ज़्यादा डेवलप किया। आगे देखते हैं, ये भी miniature painting है जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। ये भी एक miniature painting है जो आपको नज़र आ रही है, ठीक है। So the advent of Islam, यानी कि जब इस्लाम आता है और इस्लामिक इन्फ्लुएंस जब स्प्रेड होता है, सो एक इंडियन हिस्ट्री में नया चैप्टर ऐड होता है हमारा medieval period, ओके। और हमारे painting पे भी काफ़ी इम्पैक्ट पड़ा। हुआ क्या, पहले बड़ी बड़ी paintings बनती थी, लार्ज स्केल paintings होती थी, इसको रिप्लेस कर दिया miniature paintings ने इलेवेंथ और ट्वेल्थ सेंचुरीज के आसपास। miniature painting small paintings होती थी, ठीक है, और मैन्युस्क्रिप्ट्स में भी इनको बनाया जाता था काफ़ी इलस्ट्रेटेड तरीके से, अच्छे तरीके से, और एक नया इलस्ट्रेशन आने वाला था अब इस पीरियड में। Painting during sultanate period, sultanate period जो था आपका, जिसमें स्लेव डायनेस्टी है, खिलजी डायनेस्टी है, तुगलक डायनेस्टी है, जितने भी ये लोग आए, so there are very few illustrations, काफ़ी कम इलस्ट्रेशंस हमें इनके टाइम पर मिलते हैं sultanate period में। And the Buston manuscript, the illustrated manuscript Nimatnama painted at Mandu during the reign of Nasir Shah Khilji, ये बनाया गया था, जो कि काफ़ी फ्यू हैं, उसमें से एक ये भी है। Nimatnama represents early synthesis of indigenous and Persian style, ठीक है, ये नीमतनामा हमें दिखाता है इंडिजीनियस और पर्शियन स्टाइल इसमें दिखाया गया है। और बाद में और भी कुछ paintings आई, ठीक है, एक और painting आते हैं जिसको हम लोधी कुलादार, ये भी फ्लरिश हुई भाई नॉर्थ इंडिया के अंदर सल्तनत टाइम पे ही, दिल्ली से लेकर जौनपुर तक। अब मैं आपको मुगल्स के टाइम पे painting कैसी होती थी ये बताता हूँ। medieval painting ज़्यादातर जिसको हम मुगल स्कूल भी कहते हैं, ये मुगल एम्पायर के साथ ही इसका डेवलपमेंट हुआ। एंड बहुत ही ज़्यादा ब्रिलियंट कलर्स इसमें यूज़ होते थे, लाइन ड्राइंग की एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी थी, काफ़ी रियलिस्टिक सी लगती थी एंड वैरायटी ऑफ थीम्स उसमें दिखाई जाती थी, ठीक है। और बाकी स्टाइल से काफ़ी ये अलग थी और काफ़ी पॉपुलर हुई और वाइड स्प्रेड भी थी। और मैं आपको अगर बताऊँ कि mughal paintings दो तरीके के कल्चरल ट्रेडिशंस को दिखाती है, एक तो है हाई कल्चर और दूसरा है पॉपुलर कल्चर। हाई कल्चर का मतलब है इलीट क्लास को दिखाना, यानी कि जो थोड़ा सा एक्सक्लूसिव हो, ऐसी चीज़ों को दिखाना जो ऑर्डिनरी लोगों के पास ना हो, थोड़ा सा एक्सपेंसिव, थोड़ा सा आर्टिस्टिक, थोड़ा सा इंटेलेक्चुअल इसमें दिखाया जाता है। वहीं पॉपुलर कल्चर में कुछ ऐसी चीज़ें दिखाई जाती हैं जो कॉमनली जो यूज होती थी, जो काफ़ी चीज़ हैं, जो काफ़ी चीप हैं, इजी टू अंडरस्टैंड है, वो सब बातें इसमें दिखाई जाती हैं। सो मुगल एम्पायर के कंटेक्स्ट में बात करें तो हाई कल्चर के अंदर ऐसे आ, मतलब आप अगर यहाँ पे देख मतलब देख सकते हो कि मुगल एम्परर्स, उनके नोबल्स और उनके आर्टिस्ट हुआ करते थे जो वहीं पे ही रहते थे, कोर्ट आर्टिस्ट होते थे और वो फिर उसको बनाते थे। और वहीं अगर पॉपुलर कल्चर की बात करें तो ये जनरल जो सोसाइटी होती है उन्हीं से ही रिलेटेड है एंड ये आगे भी सर्व मतलब सर्वाइव करती रही जो पॉपुलर कल्चर के अंदर जो paintings थी, जैसे फॉर एग्जांपल द बाजार paintings, ठीक है, एक एग्जांपल यहाँ पे दिया हुआ है, बाजार में मिलने वाली paintings हैं ये। The Mughals use paintings as a tool of display of political power. Mughals अपने आइडियोलॉजी को, अपने पॉलिटिकल पावर को, अपने अथॉरिटी को, अपने स्टेटस को एंड अपने इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी को दिखाने के लिए paintings का यूज करते थे। उसमें वो दिखाते थे क्या क्या वो करते हैं। paintings अलग अलग वैरायटी की होती थी, अलग अलग थीम्स होती थी, अलग अलग कलर्स होते थे। जैसे कि paintings में बैटल्स का इलस्ट्रेशन दिखाया जाता था, कोर्ट लाइफ कैसी होती है उसके सीन बनाए जाते थे, वाइल्ड लाइफ के होते थे, हंटिंग का भी painting बनाई जाती थी, पोर्ट्रेट्स बनाए जाते थे। Development of the Mughal painting Babur to Aurangzeb, अब इसमें समझते हैं क्या था। सो, हमें बाबर से रिलेटेड कोई ऐसे paintings के वर्क नहीं देखते हैं, लेकिन फिर भी उनकी जो ऑटोबायोग्राफी है वकियत ए बाबरी, जिसको हम वो कह सकते हैं responsible for setting the mood for future Mughal art. एक तरीके से एक तरीके से हम कह सकते हैं कि मूड तो पूरा बन चुका था कि अब भाई ऐसी paintings बनने वाली हैं। It was here that he admired brilliant paintings of Shah Tahmasp artists, यानी कि ये वही टाइम था जब उन्होंने एडमायर किया बहुत सारी अलग अलग paintings को, और उन्होंने इनवाइट भी किया सफावी आर्टिस्ट को, मीर सैयद अली जो कि बियाजद के प्यूपिल थे, जिनको popularly Raphael of the East भी कहा जाता है। और एक और यहाँ पे आर्टिस्ट है जिनका नाम है अब्द उस समद, ये भी आते हैं काबुल के अंदर। सो मीर सैयद अली और अब्द उस समद दो ऐसे बहुत ही ज्यादा अच्छे आर्टिस्ट थे, बहुत ही प्रोडक्टिव थे, जो कि आते हैं और स्टार्टिंग करते हैं पेंटिंग्स की। One of the most famous Mughal painting, एक बहुत ही फेमस mughal painting है द हाउस ऑफ तिमोर, ठीक है। और ये अब्दुल समद ने बनाई है, जो कि आप देख सकते हैं इस पेंटिंग को काफी अच्छे से, हाउस ऑफ तिमोर। सो याद रखिएगा। अकबर के बिना तो मुगल आर्ट भाई अधूरा रह जाता, ठीक है। और अगर मैं आपको बताऊं, अकबर का ऐसा प्रोजेक्ट था जिन्होंने काफी ज्यादा काम किया है mughal paintings को लेकर, इंडिया का कल्चर और दिखाया पेंटिंग्स में। और वो पहले ऐसे रूलर थे जिन्होंने एन एटिलेयर को स्टेब्लिश किया, यानी कि एक वर्कशॉप टाइप से, स्टूडियो टाइप से बनाया आर्टिस्ट लोगों के लिए, जिसमें दो पर्शियन मास्टर्स थे स्टार्टिंग में, मीर सैयद अली और अब्दुल समद। और इसके अलावा, और ये जो पूरा वर्कशॉप होती थी इसके अंदर दो हजार, सॉरी, टू हंड्रेड से लेकर ट्वेंटी फाइव आर्टिस्ट भी होते थे, two hundred and twenty five artist, लगभग इतने टू हंड्रेड प्लस आर्टिस्ट रहते थे। और मेजोरिटी उनमें से हिंदूज की होती थी जो आर्टिस्ट होते थे। और मैं आपको बताऊं कि पहले कोलेबरेटिव होता था जो पेंटिंग का वर्क होता था, बाद में इंडिविजुअल लेवल पे भी ये होने लगा। और इसके अलावा अब अबुल फजल ने जो आईने अकबरी लिखी है उसके अंदर तो आर्ट ऑफ पेंटिंग पर अलग से एक सेक्शन भी है सेपरेट, तो ये भी अकबर का इंटरेस्ट दिखाता है पेंटिंग में। और इसके अलावा बहुत सारे और भी नंबर ऑफ आर्टिस्ट ने ज्वाइन करा, जैसे मीर सैयद अली, अब्दुल समद, फारूक बेग, खुसरो कुली, जमशेद। और अकबर ने बहुत सारे हिंदू आर्टिस्ट को भी ज्वाइन किया, जैसे बासवन लाल, केसु, मुकुंद, दसवंत, हरिवंश, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। और मैं आपको बताऊं कि ये 215 miniatures many show Persian and indigenous influence from various parts of India like Rajasthan, Deccan etcetera. So there was a clear synthesis of linear style of Persian painting with dynamic vibrant palette of indigenous painting. So ये काफी देखने को मिलता है कि भाई इंडिजीनियस पेंटिंग थोड़ी सी लगे, और पेंटिंग का जो स्टाइल था वो थोड़ा सा पर्शियन था यहाँ पे जो हमें देखने को मिलता है। और जो इस पे इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है वो इंडिजीनियस और पर्शियन दोनों का देखने को मिलता है। और बहुत ही डिस्टिंग्विश्ड आर्टिस्टिक प्रोजेक्ट जो था अकबर के रेन का वो है हमजनामा, जो कि बड़ी-बड़ी पिक्चर्स का एक पूरी सीरीज है जो कॉटन पर बनाई गई थी, जो कि फैबुलस एडवेंचर जो था अमीर हमज का, जो कि अकबर, जो, जो सॉरी वो अंकल थे प्रॉफिट के, उनके बारे में दिखाया गया है। और अगर मैं आपको बताऊँ कि बहुत ज़्यादा जो लिटरेरी क्लासिक्स हैं, हिस्टोरिकल मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं, उनकी पेंटिंग्स बनवाई अकबर ने बहुत ज़्यादा। और इसके अलावा जो सबसे ज़्यादा पुराना आप कह सकते हो इलस्ट्रेटेड हिस्टोरिकल मैन्युस्क्रिप्ट है बाबरनामा, ठीक है। और मैं अगर आपको बताऊँ खुद ही अकबर की ऑन खुद की जो उनकी कॉपी है अकबरनामा, इसके अलावा इसके अंदर सारी डिटेल है उस टाइम की हिस्ट्री, और ज़्यादातर इलस्ट्रियस फॉर्म में उसको दिखाया गया है, ओके। और अकबर के जो पेंटर थे वो काफ़ी ज़्यादा हाईली पॉलिश्ड, हार्ड और क्रीमी पेपर का यूज़ करते थे। एक्सपर्ट थे भाई ये लोग कि वो अर्थ से, एनिमल मैटर से, मेटल और मिनरल, इनसे भी वो पिगमेंट्स बना लेते थे। सो काफ़ी टैलेंटेड पेंटर्स थे। फॉर एग्जाम्पल जो बासवन थे वो उनको एडमायर किया जाता था, वो जो गोल्डन पिगमेंट यूज करते थे, Indian colours like peacock blue, red etcetera, इनका ये कलर पेंटिंग में बहुत अच्छा लगता था, सुंदर। mughal painting का जो सबसे बेस्ट टाइम था, गोल्डन टाइम था, जो उनका जेनिथ था, वो जहांगीर के टाइम पे आया 1605 से 1627 के बीच में। आफ्टर दैट क्या होता है, जहांगीर ने ये रॉयल स्टूडियो वगैरह बंद करवा दिया और कुछ जो उनके फेवरेट आर्टिस्ट थे वही ये काम करते थे अब पेंटिंग वगैरह का। सो, ऐसे में क्या हुआ कि this step spread the Mughal style far and wide. Jahangir के जो आर्टिस्ट हैं उन्होंने खुद का स्टाइल डेवलप किया जो कि पहले के आर्टिस्ट से थोड़ा सा अलग था। फिर क्या होता है, शाहजहां के टाइम पे भी ऐसा ही होता रहा, लिमिटेड स्केल पर पेंटिंग्स बनती रही, लेकिन शाहजहां जो थे ना वो architecture में ज़्यादा इंटरेस्ट रखते थे और कलर्स का अच्छे से ब्लेंड होता था, एस्थेटिक्स थोड़ा सा लगता था, रियलिस्टिक लगता था। जहांगीर के स्टाइल का आ, मतलब आप यहाँ पे कह सकते हो कि Jahangir style was replaced by decorative style, थोड़ा सा डेकोरेटिव हो गया था पेंटिंग और बॉर्डर आर्ट पर ज़्यादा अच्छे से यूज किया जा रहा था भाई, मतलब ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा था। Although Mughal painting continued to develop technically, it however became static, cold and stereotyped. धीरे धीरे जैसे टाइम आगे बढ़ता गया पेंटिंग्स थोड़ा सा कम होने लगी और उनकी लाइवलीनेस बिल्कुल खो चुकी थी और जैसा हुआ करता था पहले दरबार के अंदर अब वैसी नहीं थी। और इसके अलावा themes like musical parties, lovers on the terrace and garden वगैरह ये सब था abound in the Mughal paintings of this period. So even in the illustrated copy of the Padshahnama, preference was given to Darbar scenes. ज़्यादातर दरबार सीन्स दिखाए जाते थे, while in the outdoor scenes the expressions were weak and dull. ठीक है, सो विचित्र, बालचंद, पयाग, मोहम्मद नादिर एक्सेट्रा ये कुछ शाहजहां के टाइम के इंपॉर्टेंट आर्टिस्ट के नाम हैं।
और डिक्लाइन जो है painting का वो होने लगता है in the period of Shahjahan और aurangzeb के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा अफेक्ट हुआ ये painting वाला आर्ट जो था। और इसके अलावा क्योंकि कोई किंग इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा था तो बस इसको पैट्रोनेज नहीं थी कोई रॉयल, सो यहीं पे भाई दिक्कत हो गई। जो स्टूडियो खोले थे अकबर ने, जो वर्कशॉप खोली थी वो बंद हो गई। और होता क्या है, it became confined to the studios of nobles, princes of royal blood and was less naturalistic in comparison to, uh, to the court paintings. अब ये ज़्यादा नहीं चल रहे थे, ठीक है, और बस कुछ ही नोबल्स के स्टूडियो बचे थे। और इसके अलावा being closely based on the Mughal style, these are often termed as sub imperial paintings और बाजार paintings. अब कुछ paintings जो आती हैं थोड़ी थोड़ी मुगल स्टाइल की लगती थी, इनको हम सब इंपीरियल painting भी कहते हैं या बाजार painting इनको कहा जाता है। ये काफ़ी चीप थी, लेस टाइम कंज्यूमिंग थी और ज़्यादातर डेकोरेशन वगैरह के लिए इन paintings का यूज़ होता था, आम आदमी इनको यूज़ करते थे। तो इसी के साथ टॉपिक खत्म होता है। बाकी की वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लीज़ मैं आपको लिंक दे दिया जाएगा। जय हिंद, जय भारत।